अस्सलाम वालेकुम, आपको आज की वीडियो में मैं अगेन खुशामदीद कहता हूँ। इसमें हम देखने वाले हैं कि स्टैटिस्टिक्स का बहुत ही important concept that is called descriptive statistics that describes the data, वो कैसे करना within few clicks in Excel. Excel के अंदर इतनी पावर है कि अभी आपको नज़र आ जाएगा 2 मिनट के अंदर अंदर कि किस तरीके से हम डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स करते हैं। हमारे पास यहाँ पे दो किस्म के डेटा हैं, एक हाइट है और वेट है। फॉर एग्जांपल जितने आप लोग देख रहे हैं, मैं आप सभी की हाइट और वेट तो मेजर नहीं कर सकता, लेकिन मैं एक सैम्पल लेता हूँ कि मोस्टली 10 बंदों का वेट लिया और 10 बंदों की हाइट ले ली, ठीक है। वेट और हाइट लेके अब उनको मैं डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स से गुजारने लगा हूँ। अभी आपको समझ आ रही है कैसे। डेटा टैब पे मैं जाता हूँ। डेटा टैब पे जाने के बाद यहाँ पे डेटा एनालिसिस टूल पैक मेरे पास इंस्टॉल है। अगर आपके पास नहीं इंस्टॉल तो आप फाइल पे जाएँ, ऑप्शन पे जाएँ, यहाँ पे एड इन्स पे जाएँ, गो पे जाने के बाद एनालिसिस टूल पैक को चेक इन करके ओके कर लें। ओके करने के बाद आपके पास डेटा एनालिसिस टूल पैक यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स पे क्लिक करें, ओके करें और यहाँ पे इनपुट रेंज दें। इनपुट रेंज देने के लिए आपने क्या करना है, सिंपली यहाँ पे मैं इसको इनपुट रेंज दे देता हूँ सारे के सारे डेटा को। मैं कहता हूँ कॉलम वाइज हमारा ग्रुप्ड है data, label in the first row हमारे पास है। आउटपुट रेंज मैं कहता हूँ कि जितना डेटा है ना वो यहाँ पे प्रिंट कर दो, ठीक है, यहाँ से ऑनवर्ड, ठीक है। और मैं कहता हूँ समरी स्टैटिस्टिक्स भी दो, कॉन्फिडेंस इंटरवल लेवल जो है हमारा 95% है, मतलब 95% चांसेस हो हमारी चीज़ के सही होने के और 5% चांसेस हो उसके क्या होने के, एरर के, ठीक है जी। तो मैं बाकी चीज़ों को ऐसे ही छोड़ देता हूँ और अभी अगर आपने इस पर क्लिक करना है तो आप कर दें, कोई मसला नहीं है। Let's see, okay करते हैं तो आप ये देखें जी हमारे पास डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स आ गई विद इन 1 to 2 clicks. तो इसको मैं डबल क्लिक करके यहाँ पे फिट इन करता हूँ इस डेटा को, ताकि मेरे पास ये सारा डेटा फिट हो जाए। अब आप देखें हमारे पास क्या क्या चीज़ें आ रही हैं। यहाँ पे हमारे पास हाइट और वेट, ये दो डिफरेंट किस्म के ग्रुप्स की हमारे पास डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स आई है। मैं यहाँ पे इनको डिफरेंटली कलर कोडेड कर लेता हूँ ताकि आपको आसानी रहे और आपको समझने में कोई मुश्किल ना, दिक्कत परेशानी ना हो, ठीक है जी। और यहाँ से हमने कर लिया अपने हाइट को और वेट को अलहदा अलहदा। हाइट के अंदर मीन इसका इतना है, स्टैंडर्ड एरर इसकी इतनी है, मीडियन इतना है, इसका मॉड इतना है। मीडियन क्या होता है, मिडल वाली जो वैल्यू होती है, और मॉड जो ज़्यादातर डबल या दो से ज़्यादा, एक दो या दो से ज़्यादा दफ़ा आती है। फिर स्टैंडर्ड डेविएशन है हमारे पास, सैम्पल वेरिएंस है, कर्टोसिस है, स्क्यूनेस है, रेंज है उसकी, मिनिमम वैल्यू है, मैक्सिमम वैल्यू है, सम है उसका, काउंट है, लार्जेस्ट वैल्यू कौन सी है, स्मॉलेस्ट वैल्यू कौन सी है और कॉन्फिडेंस इंटरवल कितना है। यहाँ पे इसका भी सेम आ गया और वेट का भी आ गया। अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार यहाँ पे कॉन्फिडेंस इंटरवल लोअर और अपर नहीं दिया हुआ, तो आप यहाँ पे लिखें लोअर CI, ठीक है, और अपर CI। इनको कैलकुलेट कैसे करना मैं अभी आपको बता देता हूँ। लोअर CI क्या होता है कि आपने इक्वल टू करके मीन लिखना है माइनस जो ये वाला कॉन्फिडेंस इंटरवल है उसको लिख देना है, ये लोअर हो जाएगा। और अपर क्या होगा, सेम हम इक्वल टू यहाँ पे लगाते हैं मीन प्लस करना है और उसमें कॉन्फिडेंस इंटरवल हमारा ऐड कर देना है, ये अपर CI हो गया। ठीक हो गया जी। सेम इसको कॉपी करते हैं, यहाँ पे पेस्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली ये यहाँ पे लग गया 73 माइनस 11 और ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे लग गया। तो इस तरीके से हम लोअर एंड अपर CIs जो हैं वो इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये आपकी पूरा एक डेटा के मुतल्लिक जितनी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए थी Descriptive Statistics के अंदर alongside lower and upper confidence intervals के कहाँ से स्टार्ट होती है, कहाँ तक जाती है, एरर के चांसेस कितने हैं और at the end mean, median, mode, standard error, ये सारे पैरामीटर्स आपको विद इन 2 to 3 clicks आपके पास होंगे। तो इस तरीके से आप बड़े से बड़े डेटा सेट को भी यहाँ पे उसकी Descriptive Statistics जो है वो लगा सकते हैं। ठीक है जी, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। इसी तरह के टिप्स एंड ट्रिक्स और एक्सेल के ट्यूटोरियल्स बहुत ज़्यादा पड़े हैं, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मौजूद है और फर्स्ट कमेंट के अंदर भी मैंने पिन किया हुआ है, तो देखना ना भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।